तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JDComputer में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है, हम जब भी आती न्यू जानकारी के साथ आते हैं तो आज हम फिर हाजिर हुए एक और न्यू जानकारी के साथ, एक और न्यू लेटेस्ट अपडेट के साथ। उससे पहले दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब और कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस, ताकि इसी तरीके से हम जो भी नया वीडियो बनाएं वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों बात करेंगे न्यू जानकारी में। दोस्तों यहाँ पर आपकी यूजी पीजी के रजिस्ट्रेशन होना स्टार्ट हो चुके हैं अठारह और उन्नीस, सत्रह अठारह तारीख से। दोस्तों आज हम बात करेंगे इसके फोटो और सिग्नेचर के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे कैंडिडेट को फोटो सिग्नेचर लगाने में हो रही है प्रॉब्लम, तो हम आपको शुरू से बताएंगे, शुरू से सारी जानकारी बताएंगे। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन का, चॉइस फिलिंग का, सारी चीज़ों का वीडियो मैंने आपको पहले ही बना के दे दिया है। लेकिन दोस्तों आज हम बात करेंगे आपके डॉक्यूमेंटेशन को कैसे अपलोड करना है। बहुत सारे कैंडिडेट का कहना है कि हमारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर नहीं लग रहे हैं या फिर हमारे जो डॉक्यूमेंट है वो डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड नहीं हो रहे हैं, हमारा जो डॉक्यूमेंट का साइज़ है वो साइज़ भी नहीं बन रहा है। तो सिंपली तरीके से दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले एड्रेस वाले लेते हैं, हम आपको डायरेक्टली सीधा सीधा बताएंगे किस तरीके से आपको करना है, किस तरीके से आपको नहीं करना है। स्कैन वाले कैंडिडेट क्या करेंगे और जो कैंडिडेट मोबाइल से फॉर्म भर रहे हैं वो कैंडिडेट कैसे इस फॉर्म को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन लगाना आपके लिए ज़रूरी है, अनिवार्य है। तो यहाँ पर हम सिंपली तरीके से एड्रेस भर लेंगे। एड्रेस भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम बाकी भी जो नॉर्मल जानकारी है वो भर लेंगे। दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखें, आपको यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र जो है, यदि आपका जाति प्रमाण पत्र सही है और बाकी का आपका टेंथ का जो या ट्वेल्थ का जो आपने रोल नंबर भरा है उसके अकॉर्डिंग आपका डाटा आ रहा है, सही आ रहा है, तो आपको यहाँ पर किसी भी कॉलेज में वेरिफिकेशन कराने की ज़रूरत नहीं है। आपका फॉर्म ऑलरेडी जनरेटेड होके, ऑलरेडी अपना वेरीफाइड होके ही आपका फॉर्म यहाँ पर आ जाएगा। लेकिन दोस्तों यदि आपका ट्वेल्थ का डाटा मिसमैच है, यदि आपका जाति प्रमाण पत्र का डाटा मिसमैच है, तो आपका यहाँ पर वेरीफाइड नहीं होगा और आपको वेरीफाइड कराने के लिए तो नहीं जाना पड़ेगा फ़िलहाल में, क्योंकि इन्होंने बोला है कि मैनुअली आपका दो दिन बाद आपका वेरिफिकेशन अपने आप ही हो जाएगा। तो सिंपली तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, दो दिन का वेट करेंगे, दो दिन के वेट करने के बाद आपका यहाँ पर ऑनलाइन वेरीफाई यदि नहीं होता है तो ही आपको यहाँ पर कॉलेज जाना है। यदि आपका वेरीफाइड हो जाता है दो दिन में तो आपको कॉलेज नहीं जाना है। यदि आपके डॉक्यूमेंटेशन में कोई मिसमैचिंग होती है तो कॉलेज की ओर से आपको फ़ोन आएगा, आपको मैसेज आएगा डॉक्यूमेंटेशन री अपलोड करने के लिए। तो उस चीज़ का आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है कि यदि आपके डॉक्यूमेंट मिसमैच है, आपको मैसेज आया या कॉल आया और आपने अटेंड नहीं किया, तो इस चीज़ों को आप जब तक आपका एडमिशन कंफर्मेशन नहीं होता है आप इन चीज़ों को ज़रूर ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम जानकारी भर लेते हैं। जानकारी भरेंगे, यहाँ पर आय प्रमाण पत्र आपको भरना है, आय में कितनी आपकी इनकम है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर यदि आपके पास खेल खिलाड़ी कोटा, एनसीसी, विकलांग सर्टिफिकेट है तो यस करेंगे, अदरवाइज इन सभी चीज़ों को हम नो कर देंगे। नो करेंगे। यहाँ पर अब आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपका डाटा आ जाएगा। आपका जो परसेंट है वो परसेंट आपको सेमेज भरना है, जितना आपका परसेंट अपने आप यहाँ पर अकॉर्डिंग आया है उसी अनुसार आपको यहाँ पर परसेंट भरना है। परसेंट भरेंगे, सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपके लिए फोटो और सिग्नेचर का ऑप्शन आ जाएगा। फोटो सिग्नेचर के लिए दोस्तों यहाँ पर चलिए हम देख लेते हैं। हम फोटो सिग्नेचर स्कैन करेंगे। आपको स्कैन करके ही डायरेक्टली दिखा देते हैं कि आपको यहाँ पर स्कैन करना है। तो आप किसी भी स्कैनर से आप यहाँ पर फोटो सिग्नेचर स्कैन कर लेंगे। स्कैन के लिए दोस्तों यहाँ पर आप कम से कम इसका रेजुलेशन जो रहेगा, रेजुलेशन आपको 100 जो डीपीआई है, 200 डीपीआई है या फिर ज़्यादा से ज़्यादा आप 300 डीपीआई पर इसको स्कैन जरूर करें। स्कैन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका डाटा स्कैन हो जाएगी, आपकी फ़ोटो साइन डॉक्यूमेंटेशन जो स्कैन है वो स्कैन हो जाएंगे। आपको यहाँ पर स्कैन जरूर करना है क्योंकि विदाउट उसके स्कैनिंग में नहीं आता है। यदि आप मोबाइल से फ़ोटो लेके लगाते हैं तो वो बहुत ही मुश्किल हो जाता है। चलिए दोस्तों यहाँ पर हमने स्कैन कर लिया है। स्कैन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फ़ोटो सिग्नेचर क्रॉप कर लेना है अलग अलग साइज में। साइज में फ़ोटो भी आप क्रॉप कर लीजिए, सिग्नेचर भी आप क्रॉप कर लीजिए। कुछ इस तरीके से आप सिग्नेचर करेंगे क्रॉप। इनके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको जो सिग्नेचर का साइज है उसके लिए ध्यान रखें, आपके लिए 180 से लेके 180 इंटू एक सौ साठ या फिर 160 या फिर 120, इस तरीके से आप यहाँ पर इनका रिसाइज कर सकती हैं। जैसे कि फ़ोटो को करें, फ़ोटो यहाँ पर हम देख लेते हैं, आपको फ़ोटो करना है, फ़ोटो क्रॉप करना है। क्रॉप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको साइज़ में लेना है, तो फ़ोटो हम यहाँ पर लेंगे। आपको यहाँ पर अपलोड करना है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम सिग्नेचर अपलोड करके देख लेते हैं। इनका साइज आपको एक बार ध्यान रखें, 180 इंटू साठ आपको करना है सिग्नेचर का। सिग्नेचर 180 60 करेंगे तो आपका सिग्नेचर बहुत ही आसानी से कुछ इस तरीके से आपका अपलोड हो जाएगा। फोटो के लिए बात करेंगे तो फोटो यहाँ पर हम लेंगे। फोटो के लिए हम यहाँ पर इसको स्कैन करके अपलोड करेंगे। यहाँ पर आपको पेंट पे खोलना है। पेंट पर दोस्तों यहाँ पर आपके लिए जो सिग्नेचर का फ़ोटो का साइज है वो आप ज़रूर ध्यान रख लीजिए। आपको यहाँ पर 350 इंटू आपको 80 करना है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आप यहाँ पर ऊपर जो रहेगा आपका हॉरिजॉन्टल में वो आपको यहाँ पर यहाँ पर 120 भी कर सकते हैं और 350 आप नीचे कर सकते हैं। इस तरीके से आप यहाँ पर इनको डॉक्यूमेंटेशन को लगाएंगे, सेवेज करेंगे, सेवेज करेंगे तो आपका फ़ोटो है बहुत ही आसानी से आपका यहाँ पर लग जाएगा। साइज का ध्यान रखें, 350 इंटू एक सौ अस्सी आपको फ़ोटो लगाना है तो फ़ोटो आपकी यहाँ पर आसानी से यहाँ पर लग जाएगा। यहाँ पर देख लीजिए फ़ोटो को हम अपलोड करते हैं। अपलोड थोड़ी सी साइज़ स्लो हो जाती है कभी-कभी।
तो आपको यहाँ पर फोटोकॉपी सिग्नेचर के लिए अपलोड करने के लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ज़रा सा आप वेट कीजिए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक ही बार में हमारा फ़ोटो और साइन दोनों आ चुके हैं। साइज़ को आपको मैंने बता दिया है। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंटेशन अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट के लिए दोस्तों 125 के बी से कम में आपके सारे डॉक्यूमेंट होना चाहिए। सारे डॉक्यूमेंट में मतलब कि आपका जाति है, निवास है, आय है और टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अपलोड करना है। तो अपलोड के लिए चले दोस्तों यहाँ पर हम दोबारा से मार्कशीट को स्कैन करते हैं। स्कैन करने के साथ साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपके लिए सारा डाटा कन्फर्मेशन करना है। कन्फर्मेशन करेंगे तो सिंपली तरीके से दोस्तों यहाँ पर आपका जो डॉक्यूमेंटेशन है वो आपके यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे। यहाँ पर डॉक्यूमेंट को आप स्कैन करेंगे। स्कैन आपको वही 200 से 300 डीपीआई पे आपको स्कैन करना है। 300 डीपीआई तक आपका चल जाएगा, लेकिन 100 डीपीआई से आप कंपेयर ना करें, क्योंकि आपके जो डॉक्यूमेंटेशन है उनका जो रेजुलेशन है वो सही होना चाहिए। अदरवाइज दोस्तों यहाँ पर पिक्सल फट जाते हैं तो सही आपको दिखाई नहीं देंगे, क्योंकि ऑनलाइन वेरिफिकेशन होना है तो वहाँ पर मैनुअली आपका डाटा चेक किया जाता है। यदि आपका डाटा सही है तो ही आपका यहाँ पर ऑनलाइन वेरीफाइड होगा। इस तरीके से आप करेंगे, यहाँ पर स्कैन करेंगे। साइज के लिए 600 इंटू सात सौ आपको यहाँ पर कर देना है, तो आपका सिंपली तरीके से यहाँ पर डॉक्यूमेंट हो जाएंगे। इसी तरीके से टेंथ ट्वेल्थ, आपका जाति, आपका निवास, आपका आधार कार्ड, आधार कार्ड तो नहीं लगाना है लेकिन आय प्रमाण पत्र आपको यहाँ पर लगाना है। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप अपलोड करेंगे, आपका टेंथ ट्वेल्थ का सारा डाटा हो जाएगा, अपलोड हो जाएगा। इस तरीके से आपको यहाँ पर सिंपली तरीके से सबमिट कर दीजिए। सबमिट करेंगे, नॉट वेरीफाइड आ रहा है तो आपके लिए थोड़ा सा वेट करना है। एक या दो दिन में आपका अपने आप ही ऑनलाइन यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाई होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका वेरीफाइड दिखा दिया जाएगा। आपको स्टेटस कैसे चेक करना है इसके लिए हम आपको नेक्स्ट में एक और नया वीडियो बनाएंगे, उसमें हम आपके लिए सारी जानकारी बताएंगे, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आपको बताएंगे कि आपका वेरीफाइड हुआ है नहीं हुआ है। इसी रजिस्ट्रेशन को हम चेक करके आपको दो दिन में एक और न्यू अपडेट देंगे। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।